सब्सक्रों की सुर्वाद रॉयल एंफिल्ड के साथ क्योंकि ये बाइक नहीं ये है आपकी पहचान रॉयल एंफिल्ड बाइक्स अब केवल 29,000 नौतों के डाउन पेमिन पर तो देर किस बास की केसी मोटोराइट वैर हैं रॉयल एंफिल्ड इस ताट जस्ट अबाइक इस अबाइक्स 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 आपका स्वागत है मैं हूँ नमृता सिंग आपके साथ आईए आगे बढ़ते हैं खबरों की ओधिल्ड जैनमे दिनिश्कवार आप देख रहे हैं सिंग्रॉली लाइफ हम मौजूद है साच के उश्टरमादमिक विद्याल है विंदनगर में और यहां पर हमें सूत्रों से मिली जानकारी से यह प्राप्थ हुआ है कि यहां पर प्राचार्य कक्ष में चोरी होने की आशंका जदाई गई है और इस विशय में हम यहां के सिक्षकों से मिलेंगे जानेंगे कि क्य यह घटना है इस घटना करम के पीछे किसका हाथ हो सकता और कब यह घटना घटी और यह घटना किस चीज को संकेत दे रही है आई ही जानते हैं तो हमारे साथ चर्चा में जूड़ चुके हैं PC पटेल जी उचमादनेक सिक्षक हैं सर क्या घटना हुई थी जरा विस्तार से ब से विद्याले में देखे कि प्रेंस्पल कक्ष का ताला तुटा हुआ था करीब जाकर हमने देखा तो च्छतिग्रत सवस्था में था तो प्रेंस्पल मेडम इस समय मेडिकल अपकास में चल रही हैं दूर भासपोर उनको सुचित करना चाहा लेकिन संपर्क नहों पाया फ लोगों ने उचीत यह समझा के पहले पुलिस का इंफार्म करें पुलिस का इंफार्म किये दस मिनट बात पुलिस भी आई उदेखें हैं अंदर की स्थथी अब आगे की कारवाई के लिए उनको रिटेन में लेटर फी दिया गया कि विद्याले में आज रात में यह घटन को मिला है हम लोग जो अंदर गए तो हमारी स्थेम की एक आलमारी है प्राचार में हो दिया की एक बड़ा बॉक्स है जिसमें स्कूल के कुछ आइटम्स रखे हुए हैं वो सब खुले हुए अवस्था में मिले आलमारियां दोनों टूटी मिली थी प्रिंस्पल मेडम की ट केवल सास के भी लेखों गयरा रहते हैं एक कंप्यूटर और प्रिंटर है जो बिल्कुल सुरक्षित रखा हुआ है तो हम लोग गिशनी कर पा रहे हैं कि चोर अगर आया तो किसली आया जो हमारी हाल में रहा है उसको उपन करने के बाद पाया गया कि चाविया उसमें रख पाया था उसका रखा हुआ था तो चोड़ने आलमिरा तोड़ने के बाद उसके कबर को फेक दिया है और बॉटल को ले गया है वो नहीं मिला है माकी अभी लेक जो हमारे पास थे उसमें रख्षित रखे हैं चोरी आपके इसी कक्ष के अंदर हुई है प्राचार कश को हमें और क्योंकि यहां पर पुलिस आई है और अपनी जाइजा भी लिया है पुलिस यहां के पूरे घटना का और हम इसके अंदर अभी जाने की अनुमती हम खुद नहीं लेना चाहते क्योंकि यहां पर पुलिस ने अपना कारवाई किया हुआ है लेकिन इस प्रकार की चो झाल झाल